गुट मॉर्निंग स्टुडेंट्स, वेलकम तो यूर मैथ क्लास, क्लास ओपन यूर बोक्स पेज नमबर 181, तोड़े वी हब तो दू क्वेस्ट नमबर 6 एंड क्वेस्ट नमबर 7, क्वेस्ट नमबर 6 है हमारे पास, यूजिंग यूर रूलर एंड कमपसेज, ड्रॉ सर्कल सब्सक्राइब करने हैं, जिनके रेडियस हमें गिवन है, अब फॉर्स पे हमारे पास 4 संटीमीटर, 4 संटीमीटर का हम लोग जो है, वो सर्कल ड्रॉ करते हैं, तो क्लास सबसे पहले हमने रूलर लेना है, और रूलर से 4 संटीमीटर की लाइन ड्रॉ करनी है, तो लेस्ट लाइन और 4 संटीमीटर, क्लास, अब आप यह देखो, मैंने रूलर से 4 संटीमीटर की लाइन ड्रॉ कर ली है, नेक्स्ट टैप है, हमारे पास हमने एक कमपस, एक सर्कल ड्रॉ करना है, तो टेक आउट यूर कमपस, अब आपने जो कमपस है, वो 4 संटीमीटर का खोलना है, ठीक है, अब देखो, यह जो हमने लाइन सेग्मेंट ड्रॉ की है, 4 संटीमीटर की है, तो अपने एक पॉइंट पर रखकर, दुसरे पॉइंट तक आप लोगोंने जो है, वो सर्कल खोल लेना है, ठीक है, 4 संटीमीटर का, इसको हम थोड़ा सा बन कर लेंगे, ठीक है, यह इसते हैं, फोर संटीमीटर का, जो हमें गीवन थाए, रेडियस 4 संटीमीटर, हमने पहले लाइन सेग्मेंट ड्रॉ की, 4 संटीमीटर की, उतना ही कमपस कोला, औór इसे हमने सिर्कल ड्रॉ कर लिया, so for class next part है हमारे पास 7 cm जिसना से हमने A part किया है बिल्कुल उसी तरह हम B part भी करेंगे आपने 7 cm की line draw करनी है ruler से मज़र करके so let's draw a line so class देखो मैंने 7 cm की line draw कर ली है अब इसी तरह हम compass खोलेंगे 7 cm का ठीक है और हम circle draw करेंगे class अब अभी देखो हमने 7 cm का compass खोल लिया ठीक है 7 cm का और हम इसी पॉइंट से जो है circle draw करना start करती हूँ ठीक है अब आप अब आप देखो मैंने 7 cm का circle draw कर लिया है जितना हमें radius के वाने हमने उतने cm की line draw करनी है फिर उतना ही हम लोगों ने compass खोलना है और एक point पर रहकर हम लोगों ने उतने cm का circle draw कर लेना है so class you have to do the remaining parts on your neat notebook class question number 7 है हमारे पास without using a ruler state the diameter of each of the circles you have drawn in question number 6 means question number 6 में हमें radius given थे तो हमने उसे circle draw किया अब हमने उनी circles के diameter find करने है ठीक है अब diameter का formula होता है two radius ठीक है diameter को हम denote करते है d से और radius को हम denote करते है r से ठीक है अब री 4 means जो हमारे पास radius था first वाले part में वह हमें 4 given था so two fours are eight तो हमारे पास क्या diameter आजेगा eight centimeter four class question number 6 का part A में radius four centimeter given था ना और हमने diameter का formula अभी पढ़ा है कि two radius होते है means एक diameter में two radius होते है means अब इस circle को जो radius है वो four centimeter है तो जो diameter है वो eight centimeter होना चाहिए तो आप देखो अपनी ruler से चेक कर सकते हो ठीक है यह अपने starting point पे ruler रखा और circle का देखो end यह होता है ना हमारे पास diameter जो हमारे पास circumference के one point से start होता है दूसे point पे end होता है ठीक है और center point से close भी करता है ठीक है तो वो क्या होता है हमारे पास diameter है हमारे पास होना चाहिए eight centimeter थीक है next part देखो part C इसमें भी हम लिगने diameter find करना है ठीक है diameter का formula हम देख चूके है formula है two radius हम radius के जगा पे 3.3 पूट करेंगे because question number 6 में हमें C part में रेजर गिवन है 3.3 cm जो हमने यहां पर पूट कर दिया है फिर हम 3.3 cm को 2 से multiply करेंगे यह देखो साइब मैंने rough work में multiply करके देख लिया है हमारे पर साथा है 236 point आजेगा 236 means 6.6 cm is the diameter ठीक है अब हम इसको सरकल में देखते हैं कि हमारे सरकल में जो डायमेटर है वह 6.6 cm है या नहीं तो लेट सी पॉर्ट क्लास इसी तरह जिसे हमने previous पार्ट में हमने सरकल ज्रॉ किये थे इसी तरह मैंने इसका भी सरकल ज्रॉ किया है 3.3 cm का हम लोग ने जो है वह पहले लाइन ड्रॉ की फिर हमने 3.3 cm का कमपस कोला और हम लोग ने सरकल ज्रॉ कर लिया ठीक है अब सरकल में हम लोग देखते हैं इसका डायमेटर देखो यह 6.6 cm एजएकली 6.6 cm है ठीक है तो डायमेटर का जो है वह फर्मूला होगा है टू रडियस ठीक है मींस एंड जी तो रडियस को मिला के हमाई पस वन डायमेटर कम्प्ली डायमेटर बन जाता है औरने स्टूडेंट क्लास So students अब देखो मैंने आप लोगों को फर्स ट्री पार्ट से means A, B and C वो मैंने आप लोगों को solve अटके दिखा दिये हैं अब जो part D, E and F जो remaining parts हैं वो आप लोगों ने अपनी neat notebook पे खुद से solve करनी हैं ठीक है बिल्कूल इसी तरह जिस तरह हमने फर्स ट्री पार्ट जो है वो solve की है means जिस तरह हमने इनके circle draw किये हैं इसी तरह आपने इनके circles draw करनी हैं जब आप पूरा part complete कर लोगे फिर आप लोगों ने part 7 पे आना है और diameter find करना start करना है diameter भी मैंने आप लोगों को A, B और C K जो है वो solve के दिखा दिए हैं कि आपने diameter कैसे find करना है फिर जो remaining parts है D, E and F अब आप लोगों ने फिर इसके भी जो है वो diameter find करने है I hope class you understand these two questions and you have to do neatly these two questions on your notebook good bye for class